हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, Bharti Adhikari ब्लॉग में करती हूँ आपका स्वागत। आज मैं बना रही हूँ इडली बहुत इजी स्टाइल में और उसके साथ सांभर नहीं, सिर्फ चटनी। तो देखिए मैं कैसे बनाती हूँ, वो है मेरा स्टाइल और सबको बहुत पसंद आता है। अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप भी बना सकते हैं। दस मिनट में हम इडली और चटनी रेडी कर सकते हैं। और अगर हमारे पास इडली के ज़्यादा बर्तन भी नहीं है, बस एक सांचा होने से ही हम चटनी भी घर में बना सकते हैं और इडली भी जल्दी से रेडी कर सकते हैं।
दोस्तों, ये बनाने जा रही हूँ मैं इडली के साथ खाने के लिए चटनी और ये टमाटर, अदरक, लहसुन तीनों चीज़ों को मैंने उबालने के लिए रख दिया है और इधर तैयारी कर रही हूँ इडली बनाने की। तो मैंने आधा किलो सूजी डाल दी है बर्तन में और दो छाछ के पैकेट लिए हैं। और अब मैं इस सूजी में मिला रही हूँ आधा चम्मच खाने वाला सोडा और साथ में मिला रही हूँ आधा चम्मच नमक थोड़ा टेस्ट के लिए। और अब मैं इसमें थोड़ा सा मिलाने जा रही हूँ राई। और अब मैं इधर चटनी की तैयारी कर रही हूँ। लाल मिर्च ना डाल के मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ और साथ में ये बॉयल हो गया है तो इसको मैं अब जा रही हूँ पीसने के लिए। तब तक मैं इडली का घोल मेरा रेडी हो चुका है तो इडली बनाने के लिए रखती हूँ। तो ये मैं घोल को डाल रही हूँ सांचे में, क्योंकि ये थोड़ा फूल गया तब से रख के। अब मैं इसको सांचे में डाल दूँगी और बॉयल करने के लिए रखूँगी। ये मैंने रख दिया है सांचों में। अब इसको स्टैंड लगा के मैं इसको रख दूँगी पतीले में, क्योंकि मेरे पास इडली का और ज़्यादा कुछ है नहीं तो बस स्टैंड है और पतीले में मैंने पानी रख दिया है। अब मैंने स्टैंड रख दिया है इसमें और ढक्कन लगा के इसको रख दूँगी बॉयल होने के लिए गैस पे। ये रख दिया है मैंने गैस पे और इधर मैंने तैयारी कर ली है चटनी को छौंकने की और ये मैं इसको पीसने जा रही हूँ मिक्सी में। और अब ये पीस के हो गया है रेडी। इसको हम मोमो वाली चटनी भी कह सकते हैं। अगर हम लाल मिर्च डालते हैं तो ये मोमो की चटनी बन जाती है, लेकिन मैंने हरी मिर्च डाली है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब मैं इसको छौंकने जा रही हूँ। कढ़ाई में मैंने तेल रखा था जो गर्म हो गया है और अब मैंने ये चटनी छौंक दी है। और दो मिनट में चटनी में थोड़ा सा उबाला आ जाएगा। बस हमारी चटनी हो गई है रेडी और इधर इडली भी हो गई है रेडी और लग चुकी है टेबल पे। जिसको खाना है आ जाओ, बना के खिलाऊंगी, कमेंट करना प्लीज़।